जी तो देखिए, मेरा नाम प्रमोद और आज हम बता बात करने वाले हैं टाटा मोटर्स के बारे में। तो जैसे आप जानते हैं, टाटा मोटर्स के अंदर जो पिछले दिन डिप आया था, लगभग सात परसेंट का नुकसान एक झटके में हुआ था। उसके बाद जैसे आप देख सकते हैं, धीरे सा अपसाइड मूव आया है। इसके बारे में आज हम डिटेल बात करेंगे और क्या आपको अब लेना चाहिए, क्या इसका टारगेट रखना चाहिए। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो पहले जाके सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल आइकन दबाइए हमारे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं टाटा मोटर्स के अंदर आज तो इतना बड़ा गिरावट नहीं है, क्योंकि लगभग एक माने तो हम कल के जितने डाउन मतलब ना डाउन है ना पॉजिटिव है, दोनों के बीच में ट्रेड कर रहा है। अभी है ट्रेडिंग आवर्स बाकी है, वन एक घंटा बाकी है अभी ट्रेडिंग घंटे आवर्स में, उसमें टाटा मोटर्स क्या पता अपवर्ड चला जाए। लेकिन अगर स्टार्टिंग से देखें आज सुबह से, तो इसने अपवर्ड जाने की मूव की है और लगभग एक दो परसेंट ऊपर भी गया। कल से माने हम तो आप देख सकते हैं कल जो ये 340 पे चल रहा था, एक झटके में ही गिर गया लगभग आठ नौ ग्यारह परसेंट। वो बहुत ही झटके वाली बात थी। और अगर पिछले एक महीने की बात देखें तो जो स्टॉक इतना अच्छा वैल्यूबल नॉर्मल चल रहा था, उस झटके की वजह से एक महीने में भी नेगेटिव आ गया। छः महीने के अंदर ये पॉजिटिव रहा है। पिछले पाँच साल की बात देखें तो आप ये गिरावट रहा है, क्योंकि ये कभी 600 पे था स्टॉक टाटा मोटर्स, लेकिन गिर चुका था, सौ पे भी आया था निफ्टी उस टाइम। कभी आप देखें तो आराम से जब ये ओपनिंग हुई थी उससे अभी तक तो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। ओपनिंग इसकी थर्टी वन पे हुई थी, लेकिन यहाँ पिछले पाँच साल में इसका अपग्रेड नहीं आया। लेकिन आप देखिए पिछले एक साल में इसने तीन सौ चार सौ परसेंट मूव दिया अच्छा खासा, उसके काबिल माना जा सकता है स्टॉक को, और एक बहुत बड़ी ग्रुप का स्टॉक है। तो अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे जा रहा है अच्छा, मुझे लगता है अगर और वीडियो में मैं कवर कर पाऊँगा इसके टारगेट्स, और अगर आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching it.